बुरे लोग अपनी खुदगर्जी और कठोरता की वजह से सत्य के मार्ग पर चलने वालों पर चारों तरफ से हमला करते हैं। इस अंधकार की गहराई से उन अच्छे लोगों को बाहर निकालने वाला पुण्यात्मा हो जाता है।
क्रिटिकली अक्लेम्ड फिल्म मेकर और रुस्तम के डायरेक्टर टीनू सुरेश देसाई इस वक्त अपनी अपकमिंग पूजा एंटरटेनमेंट के बैनर के अंदर बन रही रेस्क्यू थ्रिलर mission raniganj की रिलीज का कर रहे हैं बेसब्री से इंतजार, जिसमें बॉलीवुड के खिलाड़ी प्ले कर रहे हैं लेट श्री जसवंत सिंह गिल का किरदार, जो एक रियल लाइफ हीरो थे। ये फिल्म वेस्ट बंगाल के रानीगंज में हुए एक कोल माइन के रेस्क्यू मिशन पर बेस्ड है और इस फिल्म को बनाने के समय फिल्म मेकर को करना पड़ा था कई मुसीबतों का सामना। इस फिल्म में दिखाए गए कोल माइन के एक्सीडेंट ने पूरे भारत को सदमे में डाल दिया था और सभी काफी दुखी हो गए थे। इस फिल्म में जसवंत सिंह गिल की बहादुरी के साथ साथ ये सैडनेस और सदमे वाला एक्सप्रेशन दिखाना भी काफी जरूरी है और इसीलिए टीनू आनंद ने अपनी फिल्म में रियलिस्टिक टच लाने के लिए जमीन में 30 से 40 फीट एक गड्ढा खुदवाया था। उनके ऐसा करने के पीछे की वजह है फिल्म में काम कर रहे एक्टर्स को रियल में उस दर्द और तकलीफ का अनुभव कराना जो उन रियल माइनर्स ने उस दौरान किया होगा और उन माइनर्स ने जिन सभी चुनौतियों का सामना किया था उन सभी को बड़े पर्दे पर उतारने के लिए टीनू आनंद ने हर एक कोशिश की है। उन्होंने ग्रीन स्क्रीन का इस्तेमाल करने या जमीन के ऊपर सेट बनवाने की जगह जमीन के अंदर 30 से 40 फीट गहरा गड्ढा खुदवाकर उसी को एक सेट बनाया ताकि फिल्म में काम कर रहे एक्टर्स इस रियल इवेंट पर बेस्ड फिल्म में रियलिस्टिक टच ला सके। और उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान ये बताया कि ये फिल्म शूट करना उनके लिए चुनौतियों से भरा हुआ था और उन्होंने 30 से 40 फीट की गहराई वाला गड्ढा खुदवाया, वो उस रियल माइन के सिर्फ एक बटा दसवें हिस्से जितना था। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि जितना इस सेट को बनाना और एग्जीक्यूट करना मुश्किल था उतना ही फिल्म के कास्ट और क्रू मेंबर्स की सेफ्टी का ख्याल रखना भी था। लेकिन पूजा एंटरटेनमेंट की पूरी टीम, जैकी भगनानी और वाशु भगनानी ने उनके इस फिल्म को रियलिस्टिक बनाने के मिशन में उनका पूरा साथ दिया। इस पर से हम ये कह सकते हैं कि mission raniganj सिर्फ एक कोल माइन में हुए एक खतरनाक एक्सीडेंट को दिखलाएगी ही नहीं, बल्कि वो हमें उस रेस्क्यू मिशन के दौरान उन माइनर्स ने जो सहा, जसवंत सिंह गिल ने जिस तरह से जज्बा दिखाया, उन सभी इमोशंस की एक जर्नी पर भी ले जाने वाली है। इस फिल्म में अक्षय कुमार के साथ परिणीति चोपड़ा, कुमुद मिश्रा, पवन मल्होत्रा, रवि किशन जैसे कई सारे टैलेंटेड एक्टर्स नजर आएंगे। Mission Raniganj human emotions, engineering दिमाग की सोच, बहादुरी और वीरता दिखाने वाली एक फिल्म है जो 6 अक्टूबर को रिलीज होने जा रही है और हम सभी इस इमोशनल रोलर कोस्टर राइड के लिए बिल्कुल तैयार हैं। आप कितने तैयार हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।